या अपना नाम।
स्ट्राइकर का पोजीशन पे किसी को भी आपका जीतने का उम्मीद नहीं है।
नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं सुपरस्टार Akshay Kumar और tiger shroff की एक और मसाला एंटरटेनर फिल्म Bade Miyan Chote Miyan के अभी तक के टोटल Box office collection के बारे में। तो 300 करोड़ के बजट में बनी फिल्म Bade Miyan Chote Miyan जैसी फिल्म को हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़ यानी कि टोटल 5 भाषाओं में रिलीज किया गया था। इस फिल्म के डायरेक्टर थे अली अब्बास जफर, जो इससे पहले सुल्तान और टाइगर जिंदा है जैसे दो ब्लॉकबस्टर बड़ी फिल्में दे चुके हैं। अब यहाँ पर Akshay Kumar और tiger shroff की जोड़ी Bade Miyan Chote Miyan में देखने को मिल रही थी, तो सबको लगा था कि ये फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर धमाकेदार कमाई करेगी ही करेगी और Akshay Kumar tiger shroff के लिए एक बड़ी ब्लॉकबस्टर रहेगी। लेकिन आपको बता दें कि फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से जो रिव्यूज मिले हैं वो उतने अच्छे नहीं रहे, जिसके चलते ही इस फिल्म के कलेक्शंस पहले हफ्ते में ठीक ठाक रहे, दूसरे हफ्ते में काफी ज्यादा डाउन हो गए और इस वक्त तीसरा वीकेंड आने पर भी इस फिल्म के कलेक्शंस में कोई बड़ी ग्रोथ देखने को नहीं मिल रही है। जी हाँ दोस्तों, अगर बात करें यहाँ पर Bade Miyan Chote Miyan के 17 दिनों के सभी भाषाओं के टोटल Box office collection के बारे में, तो आपको बताना चाहेंगे कि Bade Miyan Chote Miyan ने शुरुआती 15 दिनों में इंडिया नेट कलेक्शन सभी भाषाओं से बासठ करोड़ पचहत्तर लाख रुपए का किया था। वहीं फिल्म ने अपने सोलहवें दिन अड़सठ लाख रुपए की कमाई की है। हालांकि आज इस फिल्म के कलेक्शंस में एक हल्की सी ग्रोथ है और ये मूवी आज इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है 80 लाख रुपए की रेंज में। इसी के साथ Bade Miyan Chote Miyan का शुरुआती 17 दिनों के अंदर ऑल इंडिया नेट कलेक्शन चौसठ करोड़ तेईस लाख रुपए का हो चुका है, तो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन छिहत्तर करोड़ अट्ठाईस लाख रुपए। बता दें दोस्तों कि 17 दिनों में फिल्म का जो world wide box office collection है वो 126 करोड़ 12 लाख रुपए का हो चुका है। अगर बात करें फिल्म Maidaan के टोटल 17 दिनों के इंडियन और world wide box office collection के बारे में, तो Maidaan फिल्म जिस फिल्म का डायरेक्शन किया था अमित शर्मा ने, और इस फिल्म में अजय देवगन के साथ हमें प्रियामणि और गजराज राव देखने को मिले थे। 150 करोड़ के बजट में बनी फिल्म Maidaan को सिनेमाघरों में आज हो चुके हैं 17 दिन। जी हाँ, आपको बता दें कि इस मूवी का इस वक्त तीसरा वीकेंड बॉक्स ऑफिस पर चल रहा है। फिल्म की ओपनिंग काफी धीमी थी, लेकिन उसके बाद फिल्म के फर्स्ट वीक कलेक्शंस भी काफी लो रहे और दूसरे हफ्ते में फिल्म का कलेक्शन एक तरह से डिसेंट रहा, लेकिन तीसरा वीकेंड आते ही इस फिल्म के कलेक्शंस में एक हल्की सी ग्रोथ आ चुकी है। जी हाँ, आपको बता दें कि यहाँ पर Maidaan फिल्म ने अपने तीसरे शुक्रवार भी ठीक ठाक कमाई की और तीसरे शनिवार यानी कि आज तो इस फिल्म के कलेक्शंस में एक अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है। Maidaan के अब तक के यानी कि 17 दिनों की Worldwide Total collection के बारे में तो आपको बता दें कि Maidaan फिल्म ने शुरुआती 15 दिनों के अंदर इंडिया नेट कलेक्शन 40 करोड़ 21 लाख रुपए का किया था। वहीं इस फिल्म ने अपने सोलहवें दिन यानी कि तीसरे शुक्रवार 82 लाख रुपए की कमाई की है। हालांकि फिल्म की आज की ऑक्यूपेंसी कल के मुकाबले काफी ज्यादा बेहतर है। तो जो रिपोर्ट अभी तक सामने आई है उसके मुताबिक Maidaan फिल्म अपने 17वें दिन यानी कि तीसरे शनिवार इंडिया नेट कलेक्शन कर रही है 1 करोड़ 10 लाख रुपए का।
इसी के साथ Maidaan का शुरुआती सत्रह दिनों में नेट कलेक्शन बयालीस करोड़ तेरह लाख रुपए का हो चुका है। तो इंडिया ग्रॉस कलेक्शन पचास करोड़ सात लाख रुपए का। बताना चाहूंगी दोस्तों कि सत्रह दिनों में फिल्म का जो world wide box office collection है वो सत्तावन करोड़ तिरानवे लाख रुपए का हो चुका है। जी हाँ, फिल्म शुरुआती सत्रह दिनों में दुनिया भर से सत्तावन करोड़ तिरानवे लाख रुपए की कमाई कर चुकी है। वहीं अब अगर बात करें आयुष शर्मा की फिल्म रुस्लान को आज बॉक्स ऑफिस पर रिलीज हुए दो दिन पूरे हो चुके हैं और आज ये फिल्म अपने तीन दिनों की रनिंग में थिएटर्स में लगी हुई है। ये फिल्म अपने पहले दिन कितनी कमाई कर पाई है और आज अपने दूसरे दिन क्या कमाई कर रही है, इस बारे में आज हम जानने वाले हैं। तो एक्शन पैक्ड फिल्म रुस्लान जिस फिल्म में हमें देखने को मिल रहे हैं आयुष शर्मा, जगपति बाबू, साथ ही साथ इस फिल्म में बॉलीवुड के अन्ना यानी कि सुनील शेट्टी का भी एक कैमियो है। इस फिल्म का बजट है पच्चीस करोड़ रुपए और इस फिल्म का ट्रेलर दमदार था। फिल्म भी काफी अच्छी है, लेकिन फिल्म के जो कलेक्शंस है ना वो पूरी तरह से होश उड़ा देने वाले हैं। मुझे लग रहा था कि ये फिल्म रिलीज होते ही पहले दिन दुनिया भर में दो से ढाई करोड़ रुपए की ओपनिंग तो कम से कम लेगी ही लेगी, लेकिन आपको बता दें कि फिल्म के जो पहले दिन के कलेक्शंस है वो हम सबकी उम्मीदों से काफी ज्यादा कम रहे। मतलब कि फिल्म का पहले दिन का कलेक्शन जानकर आपके होश उड़ ही जाएंगे। लेकिन यहाँ पर दूसरे दिन सैटरडे यानी कि हाफ हॉलीडे है, जिसके चलते फिल्म के कलेक्शंस में सेकेंड डे एक हल्का सा ग्रोथ देखने को मिला है। जी हाँ, अब अगर बात करें इस फिल्म के दो दिनों के टोटल कलेक्शन के बारे में तो रुस्लान फिल्म ने अपने पहले दिन ऑल इंडिया कलेक्शन सिर्फ अठहत्तर लाख रुपए का किया है। जी हाँ, फिल्म का फर्स्ट डे का कलेक्शन एक करोड़ की रेंज में भी नहीं गया और फिल्म ने पहले दिन ऑल इंडिया नेट कलेक्शन अठहत्तर लाख रुपए का किया है। लेकिन दूसरे दिन सैटरडे होने की वजह से एक अच्छी सी ग्रोथ देखने को मिली है और ये मूवी अपने second day India net collection नब्बे लाख रुपए का कर रही है। शुरुआती तीन दिनों में टोटल कलेक्शन हो रहा है दो करोड़ अड़सठ लाख रुपए का। वैसे Maidaan, रुस्लान और Bade Miyan Chote Miyan फिल्में आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं और फिल्मों से रिलेटेड ऐसे ही अपडेट्स पाने के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करें।